ओके, तो अगर आपको चाहिए कि आपके फोटो में हो एक स्पेशल सा एनिमेशन वो भी बहुत सिंपल वे में then this video is completely for you let's go.
So currently हम हैं after effects version 2022 जो कि एकदम लेटेस्ट वाला वर्जन है। और जैसे कि आपने देखा अब इंट्रोडक्शन पे जो मैंने फोटोज़ को एनिमेशन क्रिएट किया है वही हम क्रिएट करने वाले हैं यहाँ पे। सो, मेरे पास कुछ फोटोज़ ऑलरेडी है कुछ ऐसा जिसमें मैं डालने वाला हूँ जान लाइक एनिमेशन वगैरह वगैरह विद द हेल्प ऑफ हमारा loopflow इफेक्ट। ठीक है, तो स्टार्टिंग करते हैं यही फोटो से, मेरा सबसे पसंदीदा फोटो है ये। तो इसको सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे न्यू कंपोजिशन पे। हालांकि आप इसके लिए अलग से कंपोजिशन भी क्रिएट कर सकते हो, but okay that's fine. Okay, तो करंट फ्रेम रेंज जो है हमारा है फाइव सेकेंड्स। तो हर एक फोटो का जो एनिमेशन प्रॉपर्टीज होता है फाइव सेकेंड से लेके eight seconds is pretty decent. तो अभी करना क्या है, इफेक्ट्स कंट्रोल्स में जाने का है बस फिलहाल के लिए। And then what you have to do, you just need to select ये जो पेन टूल का ऑप्शन है इसको सिलेक्ट करना पड़ेगा। अब इसको जूम करेंगे। अब यहाँ पे मोस्टली हम वन टू थ्री टोटल जो है वाटर फ्लो देख पा रहे हैं। तो क्या करते हैं, यहाँ से सिलेक्ट ड्रैग एंड यहाँ पे से हल्का सा ऐसे फ्लो मेंटेन करते हुए स्मूथ वाला इसको यहाँ पे जाके समथिंग यहाँ पे वन क्लिक, तो क्या होगा यहाँ पे जाके ये खत्म हो जाता है। जैसे हम बाहर क्लिक करेंगे you can't see this, जैसे आप फोटो को क्लिक करोगे यू कैन सी दिस। अब यहाँ पे आता है एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, जैसे कि हमने यहाँ पे वन टू थ्री एंड फोर मतलब फोर पॉइंट्स लिया है। सो व्हाट इफ अगर मैं यहाँ पे ज़्यादा पॉइंट्स लूँ तो वो भी मैं दिखाऊंगा थोड़ी देर बाद, बट पहले एक आपके लिए फर्स्ट एक जो है एनिमेशन वो क्रिएट करते हैं। सो यहाँ पे हम क्रिएट करेंगे वन, थोड़ा सा ऐसे ड्रैग करेंगे, देन यहाँ पे भी लाइक टू एंड देन थोड़ा नीचे जाके हल्का सा ऐसे कर्व एंड लास्ट फोर। ठीक है, हो गया हमारा ये क्रिएट। अब फोटो को क्लिक करोगे तो ये कुछ ऐसा दिखेगा। मेक श्योर हमको स्प्लाइन को जो है क्लोज नहीं करना है, ओपन ही रखना है, क्योंकि हमारा जो फ्लो है ना ऐसे ऊपर से लेके नीचे के डायरेक्शन पे आ रहा है, इसलिए हमने जो ये ड्रॉ किया है जो शेप, ये ऊपर से लेके नीचे के डायरेक्शन पे भी ड्रॉ किया है, ना कि उल्टा। तो अब हम क्या करेंगे, इफेक्ट्स कंट्रोल्स में जाके सर्च करेंगे loopflow इफेक्ट, जो कि यहाँ से दिखेगा आपको। सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो फोटो पे, तो ये कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। बेसिकली फर्स्ट थिंग फर्स्ट, आपको जाना पड़ेगा मास्क वन मास्क टू, मतलब बेसिकली यहाँ पे आप दो ही मास्क को यूज़ कर सकते हो। तो मास्क वन पे जाएंगे, यहाँ पे आता है नन ऑप्शन। अब आपको कौन सा वाला मास्क वन पे चाहिए, जैसे मेरा ये पहला वाला है तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ मास्क वन, और मास्क टू में जाके ऑब्वियसली हमारा mask two. You can use infinite number of this effect. अब आते हैं कि क्या करना है इसके ऊपर। अब जैसे ही मैं इसको कर देता हूँ थोड़ा फुल रेजोल्यूशन या फिर नहीं, इट्स काम करते हैं, इसको ऑटो में करते हैं ताकि थोड़ा आपको डिसेंट सा आउटपुट दिखे। देन इसको फिट करते हैं and then just simply press zero for buffer. Now you can see animation जो है आपके सामने है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा बहुत प्रॉब्लम है। तो प्रॉब्लम जो है, आप अगर जूम करोगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा, ये जो आपका वाटर फ्लो है इस साइड में स्टैटिक है, बीच में से जा रहा है और ऊपर में भी स्टैटिक है। तो अभी आते हैं कैसे आप इसको फिक्स कर सकते हो। तो मैं इसको बीच में रख रहा हूँ, आप इस एरिया को फोकस करना अच्छे से। जैसे मैं इसको सिलेक्ट करूंगा आपको ये दिखेगा। अब आते हैं इसका प्रॉपर्टी पैनल पे।
अगर हम जाएंगे इसका प्रीव्यू वायर फ्रेम मेश पे तो आपको यहाँ पे मेश दिखेगा। दिस इज बेसिकली एक मेश डिफॉर्मर है जिसमें लूप इफेक्ट ऑटो जनरेटेड होता है एआई बेस्ड। सो अगर आप चाहो तो इसका पॉइंट को भी इंक्रीज या फिर डिक्रीज कर सकते हो। जैसे मैं अगर यहाँ पे 20 कर देता हूँ तो आप देख सकते हो इसका पॉइंट का जो डेंसिटी है वो बढ़ गया है। ऑब्वियसली इसके वजह से अगर आप इसको ऑफ करोगे आपका जो क्वालिटी है बढ़ तो जाएगा लेकिन स्लो भी हो जाएगा। आप देख सकते हो थोड़ा ग्लिच जैसे आ रहा है लेकिन आपका जो क्वालिटी है वैसा बढ़ चुका है। लेकिन जो है डिसेंट सा डिफॉल्ट सा आप वही यूज़ करो, ये मेरा मानना है। सो, इसको डिफॉल्ट करने के बाद मैं अभी आता हूँ इसका फिक्सिंग पे, कैसे आप इसको फिक्स कर सकते हो। तो जो होता ही ये है, अगर आप इसका लूप मेश जो मोड है इसको अगर ऑन करोगे तो सिंपल सा मेश जो है वो लूप मोड पे चला जाएगा। बट फिलहाल मैं इसको नहीं कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे ये इशू आ जाता है और ये तभी कर पाओगे जब यहाँ पे कुछ दूसरा एलिमेंट हो, देन इट्स पॉसिबल. तो इसको ऑफ रखते हैं। अब आते हैं इसका अल्फा पे, क्योंकि जो भी हो रहा है इसका अल्फा बेस्ड है। सो अगर मैं इस जगह की बात करूँ, अगर आप देख रहे हो ये एरिया जो है कंप्लीटली स्टैटिक है, आप इसको कहीं पे भी मूव नहीं कर पा रहे हो, राइट। सो अगर आप प्ले करते हो you can see this area is completely static. तो यह आता है अल्फा, तो यहाँ पे आता है अल्फा अलोंग द रैंप, ठीक है। अगर आप इसको इंक्रीज करते हो तो होता ही है जो ऊपर वाला पार्ट है, जो फेदर मोड है, ये एडजस्ट होता है यहाँ से, you can see this. तो मैं यहाँ पे एक फिलहाल इसको एडजस्ट नहीं करने वाला अभी। अभी मैं आता हूँ साइड पे, अगर मैं इस अल्फा को इधर से एडजस्ट करूँ ना, यू कैन सी ये जो है वो इसको गायब कर दे रहा है। सो, अभी अगर आप इसको प्ले करते हो, मैं इसको ऑफ कर देता हूँ, now I am playing this, you can see ये जो इशू था वो पूरा का पूरा गायब हो चुका है। अब होगा ये, इसके बाद यहाँ पे एक शार्प लाइन जो है वो क्रिएट होता है, इसीलिए I suggest कि यहाँ पे थोड़ा सा ऐसे फेदर रखो और इसको एडजस्ट करने का एक दूसरा तरीका मैं दिखाता हूँ। इसको सिंपल ये जो फ्रेम से इसको ऑन करो और हल्का सा इसको जो है बाहर की तरफ ऐसे ड्रैग कर दो, स्लाइटली, ज़्यादा नहीं, ताकि ये जो है ब्लेंड हो जाए properly. So now whenever you play you can see ये इफेक्ट जो है आपको क्लियरली दिखेगा। अब आपके ऊपर इसको आप कैसे एडजस्ट कर सकते हो, you can use multiple points ताकि और डिटेल के साथ ये आए, और इसी के साथ आप ऊपर का भी एडजस्ट कर सकते हो। इसको कुछ ऐसे मैं यहाँ पर अगर शार्प कर देता हूँ और इस साइड से भी हल्का सा शार्प कर देता हूँ, देन आप देख सकते हो ऊपर का भी जो है ये फिक्स हो जाएगा, ठीक है। अभी आते हैं अगर इसी के साथ आपको बाकी का भी एनिमेट करना है तो loopflow इफेक्ट को ही सिंपल सिलेक्ट करना है। पहले तो एक, अ, पेन टूल लेना है फिर से, और सपोज मुझे अभी इस साइड का करना है तो ठीक है, तो सेम प्रोसेस में आप यहाँ पे भी एक ऐसे click and then click and then click, make sure ये फ्लो अभी नीचे की तरफ जा रहा है तो इसलिए हम नीचे की तरफ ये ड्रॉ कर रहे हैं। बाहर क्लिक करेंगे एंड अगेन यहाँ पे click, one click and one click and like this. तो यहाँ पे मेरा टोटल 1 2 3 पॉइंट्स है, तो यहाँ पे मेरा 3 पॉइंट्स होना चाहिए, हो गया यहाँ पे। अभी हम अगेन loopflow इफेक्ट को इसी पे ही ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो एक साथ आपके पास दो loopflow इफेक्ट आएगा। यहाँ पे मास्क 1 पे जाके अभी हमको करना है मास्क 3 और मास्क 2 में जाके हमको करना पड़ेगा मास्क 4, दैट्स इट। तो अगर अभी आप यहाँ पे इसको प्ले करोगे सेम इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। और एक चीज़, सपोज आपने गलती से फ्लो को जिस दूसरे डायरेक्शन पे बना दिया, सो एनी टाइम आप इसको इन्वर्ट भी कर सकते हो, तो जो फ्लो है अभी ऊपर की तरफ जाएगा। आप जैसे देख सकते हो ये जो फ्लो है अभी कंप्लीटली डिफरेंट डायरेक्शन पे जा रहा है। तो इसको मैं सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ यहाँ पे, और ये फायर को जो है मैं सेम प्रोसेस में एनिमेट करूँगा। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे लेता हूँ पेन टूल, यहाँ पे जैसे ये फायर एलिमेंट कुछ ऐसे ऐसे जा रहा है, तो मेक श्योर आपको काउंट करना पड़ेगा कितना वर्टेक्स आप ले रहे हो। सो फर्स्ट मैं आपको दिखाऊंगा अगर आप ज़्यादा वर्टेक्स लोगे और अनइवन वर्टेक्स लोगे तो क्या इशू आएगा यहाँ पे। So just like one two three four and five, ठीक है, यहाँ पे मैंने फाइव वर्टेक्स लिया और इसके बाद मैंने बाहर क्लिक किया and then one two three four five six vertex लिया, ठीक है। तो मैं यहाँ पे टोटल सिक्स वर्टेक्स लिया। नाउ देर आर डिफरेंस, एक में है फाइव, एक में है सिक्स। अभी मैं लूप इफेक्ट को ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ, मास्क को one and then mask one then mask two. Now अगर आप यहाँ पे मेश को देखते हो, you can see this mesh option like this, क्योंकि यहाँ पे हर एक पॉइंट एक दूसरे के साथ जो है वो कनेक्ट होता है। अगर आप ज़्यादा पॉइंट ले लेते हो किसी एक में, किसी एक में कम लेते हो, तो मेश जो है प्रॉपरली काम नहीं करेगा। सो अगर आप इसको अभी प्ले करोगे आप देख सकते हो थोड़ा वियर्ड टाइप का एनिमेशन होगा, एनिमेशन तो होगा लेकिन वियर्ड टाइप का होगा। तो इसको फिक्स करने के लिए आपको यहाँ से सिंपल किसी एक वर्टेक्स को जो है डिलीट करना पड़ेगा। सो समथिंग लाइक अगर मैं इसको डिलीट कर दिया, just press delete, now it can see it's coming like this. अब हुआ यह है, मैंने इसको दूसरे डायरेक्शन से ड्रॉ किया, इसको मैंने नीचे से ड्रॉ किया था, इसको मैंने ऊपर से ड्रॉ किया है। तो इसको फिक्स करने का प्रोसेस ये है, आपको सिंपली इसको करना पड़ेगा इन्वर्ट। जैसे आप इसको इन्वर्ट कर दोगे इट्स फिक्स्ड। और अगर आपको बीच में कहीं पे भी पॉइंट ऐड करना है, you can add it here like this, ताकि ये जो है पॉइंट अच्छे से काम करे और इसको आप यहाँ से ऐसे फिक्स भी कर सकते हो। तो जैसे आपको लगे कि हाँ आपका जो मेश है वो प्रॉपरली फिक्स हो गया है, then you can just turn it off and now you can play this something like this and you can see जो एनिमेशन है प्रॉपरली हो रहा है। अब यहाँ पे आता है एक और बग, जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे पेपर का जो इफेक्ट है ये यहाँ पे ड्रैग हो रहा है, मतलब थोड़ा सा पेपर को भी ये ग्रैब कर रहा है। हालांकि आप इसको यहाँ से एडजस्ट करके इसको फिक्स कर सकते हो, जैसे मैं यहाँ पे इसको मूव टूल पे गया और यहाँ पे इसको थोड़ा सा एडजस्ट किया, so it's fixed. But what happened कि अगर ये फिक्स ना हुआ तो, तो उसके लिए मेरे पास एक और फोटो है जिसमें मैं लास्ट आपको एग्जाम्पल देने वाला हूँ, इसके बाद आपका सारा का सारा कंफ्यूजन जो है वो क्लियर हो जाएगा। So this photo is very easy but it's look like a very very difficult. आपको लग सकता है बहुत डिफिकल्ट है। तो अगर मैं इसका ध्यान से इसका प्रॉपर्टीज को चेक करूँ, जो फायर्स है वो नीचे की तरफ पुश हो रहा है एंड देन ऊपर की तरफ ऐसे राउंड हो रहा है, राइट। सो इसके लिए मैं क्या करूँगा, पहले एक ऐसे दो एंड देन तीन इस साइड के फ्लो के लिए, एंड देन मैं यहाँ पे जाके करूँगा ऐसे one and then two and then three. तो ये हो गया हमारा first two directions. And then मैं इसको थोड़ा सा इसके अंदर में जाके ऐसे एडजस्ट करूंगा ताकि जो फायर एलिमेंट है वो नीचे से क्रिएट हो, ना कि सेंटर से। और इसके बाद मैं क्या करूंगा, यहाँ पे loop flow effect as usual drag and drop करके एक बार चेक कर लूंगा कि हमारा एनिमेशन जो है कैसा दिख रहा है। सो अगर आप अभी प्ले करोगे एनिमेशन थोड़ा बहुत सही लग रहा है हमको, ठीक है। बट यहाँ पे जैसे देख सकते हो ये एरिया को ग्रैब कर रहा है। तो अभी आते हैं और एक चीज़ पे, अभी देखो मज़ेदार चीज़ आने वाला है यहाँ पे। जैसे मैं पेन टूल लेता हूँ, एक और इफेक्ट को ऐसे one two एंड देन थ्री ऐसे क्रिएट करके यहाँ पे जाके एक डॉट लेता हूँ ताकि लास्ट इफेक्ट यहाँ पे क्रिएट हो जाए। एंड देन यहाँ पे जाके select like one and then two, यहाँ पे इसको थोड़ा सा नीचे, and then three and then यहाँ पे फोर, दैट्स इट। तो ये हो गया हमारा total. And then again loop flow effect, drag and drop, यहाँ पे जाके हम करेंगे mask three and then mask four. अब देखो ये दूसरा डायरेक्शन पे है, सी इसका जो अभी मैंने बनाया है ये ऑपोजिट डायरेक्शन का था, तो इसको मैं फ्लिप कर देता हूँ, तो ना इट्स फिक्स्ड। सो अब इसको मैं ऑफ कर दूँ। अभी अगर मैं इसको प्ले करूँगा आप देख सकते हो रॉकेट को लेके ये प्ले हो रहा है। हालांकि साइड का भी ऐसे एनिमेशन है तो उसको मैं अल्फा के साथ एडजस्ट कर लेता हूँ। सो अभी देखो ये एडजस्ट हो गया इस साइड का, इस साइड भी थोड़ा सा। सो अब क्या, अब how you can fix this, so very simple, simple इसको कंट्रोल डी करो, डुप्लीकेट, यहाँ पे आता है कंपोजिटिंग का पार्ट, इसको कंप्लीट डिलीट करो। इसके अंदर जो भी मैट्स आपने बनाया है अभी उसको भी डिलीट कर दो, समथिंग लाइक दिस, और इसको कर देते हैं सोलो ऑन। अब बेसिक क्या करना है आपको, एक जस्ट एक रफ रोटोस्कोपिंग करना है कुछ ऐसे। तो मैं इसका जस्ट एजेस पे हल्का सा कुछ ऐसे इसका जो स्मोक इफेक्ट है उसको हटा देता हूँ साइड से, ताकि वो इसके अंदर ग्रैब ना हो। एंड देन सिंपल यहाँ से लेके हल्का सा एक रफ एज को मेंटेन करते हुए कुछ ऐसे मैं एक शेप को जो है वो क्रिएट कर देता हूँ। अब होगा ये, यही होता है कंपोजिटिंग कि आप कैसे एनिमेशन के साथ ओरिजिनल को मर्ज करो। सो अभी आ गया ये हमारे पास। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे डबल एम प्रेस करेंगे। डबल एम प्रेस करने पे आपके पास ये फेदर प्रॉपर्टीज आ जाएगा। अब हल्का सा यहाँ पे फेदर को जो है इंक्रीज करो ताकि ब्लेंड हो जाए, एंड देन इसको इसके साथ कर दो ऑन। अभी अगर आप इसको प्ले करोगे आपका फायर साइड से जाएगा और ये कुछ ऐसा दिखेगा। हालांकि यहाँ पे और भी आपको डिटेल्स ऐड करना पड़ेगा। सेम प्रोसेस में आप नीचे का भी जो ये हिस्सा है उसको भी ये आप ऐसे एडजस्ट कर सकते हो ताकि ये जो प्रॉपर्टीज़ है वो भी फायर के साथ ना आ जाए। आपको ऑब्वियसली इसको अच्छे से करना पड़ेगा, अदरवाइज़ ये काम नहीं करने वाला। सो अभी अगर आप इसको प्ले करोगे, see it's fixed. So in this way you can create lot of static photo animations, वो भी मतलब जस्ट कुछ ही सेकंड्स में। हालांकि इसके अंदर बहुत सारे और भी प्रॉपर्टीज़ है, बट डिस्टॉर्शन वगैरह की कैसे डिस्टॉर्शन हो रहा है, डिस्टॉर्शन नॉइज, डिस्टॉर्शन रैम्प। एक बार मैं थोड़ा सा अगर इस पर आता हूँ तो अगर मैं इसको ऑन करता हूँ तो ये कुछ ऐसा दिख रहा है जैसे कि अभी डिस्टॉर्शन हो रहा है। अगर आप डिस्टॉर्शन नॉइज को इंक्रीज करते हो, यू कैन सी जो, जो अभी जो फायर इफेक्ट है उसका जो डिस्टॉर्शन प्रॉपर्टीज़ है वो चेंज होकर कुछ ऐसा हो रहा है कि अगर आप सिंपल से एक आफ्टर इफेक्ट्स यूजर हो, कैसे आप क्रिएट कर सकते हो एक सिंपल से इफेक्ट को लेके आपका कोई भी फोटो में जान डाल सकते हो। तो होपफुली आपको वीडियो पसंद आया, समझ में आया। अगर आया हो तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करो, बिकॉज जैसे मैं देख रहा हूँ कि 175 के viewers are watching but they are not subscribing my channel. So I wish कि आप लोग देखो, सब्सक्राइब करो, और कोई भी आपका थॉट है मेरे वीडियोस को लेकर वो ज़रूर कमेंट सेक्शन में जाकर शेयर करो। मैं rajat मिलूंगा आप लोगों से अगले हफ्ते with some new amazing content. तब तक के लिए सेफ रहो, देखते रहो vfx world, एंड मैं साइनिंग ऑफ।